सब्सक्राइब कीजिए NANDASANA HARDIK चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को, उससे आपको सबसे पहले मेरी न्यूज़ मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, तो आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं rectifier के बारे में। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं rectifier के बारे में। यहाँ पे हम rectifier के बारे में बात करेंगे, जैसे कि यहाँ पे rectifier जो हमने UPS का लास्ट वीडियो बनाया था उसके अंदर मैंने बताया था कि पहला है rectifier, उसके बाद है बैटरी और उसके बाद इन्वर्टर। ये तीन पार्ट से पूरा UPS बनता है, तो इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अभी बात करने वाले वो है यहाँ पे ये rectifier के बारे में। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले स्टार्ट करते हैं rectifier के बारे में। तो यहाँ पे हम बात करेंगे rectifier के बारे में। उससे पहले बता दूँ यहाँ पे rectifier के बारे में क्या है। तो what is rectifier, rectifier क्या है उसके बारे में हम बात करें। तो rectifier एक ऐसे उपकरण है जो इलेक्ट्रिकल उपकरण है। rectifier की बात करूँ तो पहले यहाँ पे rectifier है ना, वो एक इलेक्ट्रिकल उपकरण है, इलेक्ट्रिकल डिवाइस है। अब इलेक्ट्रिकल डिवाइस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे एक जो rectifier है वो विद्युत यानी कि जो अपने पास यहाँ पे AC करंट आता है, AC अल्टरनेटिंग करंट आता है, उसको यहाँ पे DC यानी कि डायरेक्ट करंट के अंदर रूपांतरित करने का काम है वो यहाँ पे rectifier करता है। अब हम बात करें तो यहाँ पे इसको सिंपल भाषा में आपको डायग्राम के साथ बताना चाहूँ तो यहाँ पे मैं एक कोई डायग्राम लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पे अपने पास ऐसी एक जो फ्रीक्वेंसी आती है, ऐसी कोई फ्रीक्वेंसी है, उस फ्रीक्वेंसी को यहाँ पे अपने डायरेक्ट DC यानी कि सीधी पर्व सीधी लाइन में मिलता है वो यहाँ पे मिल जाती है। तो यानी कि यहाँ पे जो अपने पास मिल रहा था ये अल्टरनेटिंग करंट मिल रहा था, यानी कि up down up down plus minus करके अल्टरनेटिंग करंट मिल रहा था, उसको यहाँ पे डायरेक्ट डायरेक्ट करंट में यहाँ पे हमें मिल जाता है। अब हम बात करें यहाँ पे तो शुद्ध सर्किट के बारे में, यानी कि जो rectifier आता है। अब rectifier की कोई एक सर्किट के बारे में बताऊँ तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे तरह के यहाँ पे rectifier है। जैसे कि एक कोई rectifier भौतिक रूप ले सकता है, जैसे कि यहाँ पे सॉलिड स्टेट है। तो यहाँ पे मैं बताऊँ तो आपको solid-state rectifier आता है। फिर हम बात करें तो यहाँ पे vacuum tube, vacuum tube rectifier है। उसके बाद बात करूँ तो यहाँ पे mercury, mercury-arc करके rectifier है। ऐसे काफ़ी तरह के है, सोली सिलिकॉन नियंत्रित करने वाला rectifier है। यहाँ पे काफ़ी तरह के semiconductor switches आती है जो यहाँ पे वन टाइप ऑफ rectifier हम कह सकते हैं। ये सब जो semiconductor switches होती है उसको यहाँ पे हम rectifier में यूज़ में लेते हैं। अब हम आगे भी बात करें यहाँ पे तो rectifier एकल चरण, यानी कि हम बात करें तो कि यहाँ पे जो rectifier के आगे वाले टॉपिक में हम बताऊँ आपको यहाँ पे तो अगला टॉपिक लेता हूँ। तो rectifier यूज़ UPS में कहाँ पे लिया जाता है, अब उसकी पूरी बात कर दूँ तो यहाँ पे UPS में बात करें हम rectifier की, तो यहाँ पे जो अपना हमारे पास जो UPS है ना, जैसे कि अपना AC पावर, अपना AC पावर है जो हमें यहाँ पे इनपुट में मिलता है। फिर हम क्या करते हैं, उस AC पावर को यहाँ पे जाता है अपने rectifier के पास में। जैसे कि यहाँ पे मैं एक बॉक्स डाल देता हूँ, उसके अंदर लिखता हूँ rectifier. अब ये अपना rectifier हो गया। अब rectifier अपना AC पावर है वो rectifier में यहाँ पे इनपुट में चला गया। उसके बाद जो आउटपुट है ना अपना, वो यहाँ पे निकलेगा DC. अब ये DC पावर निकला, उसको क्या करते हैं, ये डायरेक्ट rectifier में से DC पावर निकला ना, उसको यहाँ पे देते हैं डायरेक्ट बैटरी के अंदर, ये प्लस और माइनस यहाँ पे बैटरी। अब rectifier का काम ये है, AC पावर आ रहा है उसको AC में से DC में कन्वर्ट करना, यानी कि वन टाइप ऑफ कन्वर्टर हो गया ये। पहले तो ये कन्वर्टर अपना rectifier है वो कन्वर्टर हो गया, वो AC पावर को DC में कन्वर्ट करके डायरेक्टली अपने यहाँ पे बैटरी में देगा। अब UPS के अंदर rectifier का यही काम है, AC पावर को DC में कन्वर्ट करके बैटरी को चार्ज करना। अब बैटरी चार्ज होगी उसके बाद ही आगे अपना ये DC पावर आउटपुट में जाएगा, वो वापस वो जाएगा आगे, वो इन्वर्टर में जाएगा, उसकी बाद बारे में बाद में बात करेंगे। तो पहले यहाँ पे हो गया सिर्फ और सिर्फ अपना यहाँ पे इतना ही डायग्राम, जैसे कि इतना सा हो गया, इतना ही काम है। बैटरी का पार्ट भी अलग है। तो rectifier का काम यही है कि बैटरी को कंटिन्यूअस DC पावर देना और उसको चार्ज करते रहना, उसके बाद ही पावर जाता है, कोई आगे और पावर जाता नहीं है। तो ये हो गया इसका मेन मेन काम। अब उसके बाद हम बात करें तो types Of rectifier. अब rectifier के टाइप्स के बारे में बात करूँ यहाँ पे आपको, तो rectifier के काफ़ी तरह काफ़ी टाइप्स है। जैसे कि बात करें यहाँ पे तो हम पहले मेन टाइप्स में ले लें तो यहाँ पे एक बात करूँ तो यहाँ पे single phase rectifier, single phase rectifier. उसके बाद बात करूँ तो यहाँ पे three phase three phase rectifier. उसके बाद बात करें तो यहाँ पे हाफ Half Wave rectifier. उसके बाद हम बात करें तो यहाँ पे Full Wave rectifier. और आगे भी बात करूँ यहाँ पे तो Uncontrolled Uncontrolled rectifier. उसके बाद हम बात करें तो यहाँ पे कंट्रोल्ड rectifier. अब सबकी बात करें तो ये तो सब नाम हो गए, जैसे कि मैंने बताया कि Single Phase rectifier, तो ये Single Phase rectifier है उसकी बात करूँ तो हमारे पास यहाँ पे होम अप्लायंसेस ले लो। अब जो Single Phase rectifier है उसकी मैं बात करूँ तो यहाँ पे होम अप्लायंसेस हो गए। होम अप्लायंस की बात करूँ तो यहाँ पे अपना जो कंप्यूटर चलाने के लिए हम UPS काम में लेते हैं वो वाला, वो भी होम अप्लायंसेस में आ गया। फिर हम बात करें तो रेडियो ले लो, टीवी ले लो, उन सभी चीज़ों में यहाँ पे जो rectifier यूज़ में लिया जाता है वो यहाँ पे single phase rectifier home home single phase rectifier use में लिया जाता है। अब हम बात करें यहाँ पे तो Three Phase rectifier की बात करें। अब Three Phase rectifier यानी कि जो बड़ी बड़ी रिफाइनरी होती है ना, उसके अंदर काफ़ी स्विच, काफ़ी ऐसा पावर जो स्विचिंग करने में यूज़ में लिया जाता है, तो उसके अंदर यहाँ पे आता है Three Phase rectifier. फिर बाद बा, बाद में बात करें तो कि half wave rectifier, full wave rectifier और Uncontrolled एंड Controlled rectifier, उसके भी अलग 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 यूजेस है। अगर आपको इसके बारे में भी जानकारी चाहिए, जैसे कि Half Wave rectifier है, Full Wave rectifier है, Uncontrolled है, कंट्रोल्ड है, तो उन सब के बारे में जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में जाके मुझे कमेंट कर दीजिए। उसका डिटेल्स में मैं वीडियो बना के आपको दिखाऊंगा कि इसका किस तरह का वर्किंग है, किस तरह ये काम करता है, उसके यूजेस क्या है, उसका डायग्राम वगैरह, उसके सब डिटेल्स मैं आपको आगे जानकारी दूंगा। और हम बात करें तो यहाँ पे rectifier की ये हो गई, मान लो कि टाइप्स हो गए, single phase, three phase, half wave, full wave, uncontrolled, controlled. लेकिन यहाँ पे हम बात करें तो मेन हमारा उद्देश्य ये था, जैसे कि हम यूज़ में लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैं बताऊँ आपको थोड़े से पिक्चर्स मैंने बताए। अब पिक्चर्स के बारे में बात करूँ तो मेन मान लो कि अपने पास यहाँ पे आ गया है अपना UPS, ये अपने पास ये UPS है अपना, ये UPS है, उसके अंदर जैसे कि ये काफ़ी सारे यहाँ पे आ, अपने पास लिए गए हैं तो rectifier, उसको यूज़ में लेके हम अलग अलग है, मान लो कि ये सब ये ऐसा नहीं कि UPS के अंदर ही लेते हैं, अलग अलग टाइप्स के यहाँ पे rectifier लिए गए, उसको यहाँ पे हम यूज़ में ले सकते हैं। जैसे कि कोई ये वाला है वो कहीं अलग सर्किट में काम आता है, ये वाला है, ये वाला है, उसके खुद के अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक है, उसके हिसाब से इसको यूज़ में यहाँ पे लिया जाता है। तो rectifier के ये मेन टाइप्स हो गए। अब हम आगे बात करें तो कि एक मेन पॉइंट आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कि हम बात करते हैं कि यहाँ पे rectifier, अब rectifier है जिसके मैंने UPS के अंदर बताया था, AC करंट को DC करंट में रूपांतरित करने का काम rectifier का होता है। अब उसकी कैरेक्टरिस्टिक, उसकी कैपेसिटी और कहाँ यूज़ में लेना है उसके हिसाब से वो सब अलग-अलग हो सकते हैं। लेकिन rectifier कुछ भी आए, rectifier आए मतलब उसका मेन काम होता है AC टू DC, ये उसका मेन पर्पस हो गया। आप कुछ भी बात, कोई भी बोले rectifier यानी कि, तो उसका काम एक rectifier मतलब रूपांतरित करने का काम है, वो एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, AC में से DC में कन्वर्ट करता है, इलेक्ट्रॉनिक स्विच की तरह काम करता है, AC current to DC current switching करने का काम है। अगर दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल NANDASANA HARDIK को। अगर आपको कुछ भी सवाल है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाके आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसके रिगार्डिंग नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक्स दोस्तों।